इसे हिंदी वाक्य में निजवाचक सर्वनाम कहते हैं ये किसी प्रोणाउन में self यानी singular नंबर के साथ या selves यानी plural नंबर के साथ जोडने से बनता है जैसे myself, ourselves, yourself, yourselves, himself, herself, themselves ये reflexive प्रोणाउन है जब self या selves प्रोणाउन के प्रयोक से काम करने का प्रभाव खुद करता पर पढ़ता प्रतीत होता है तो उसे हम reflexive प्रोणाउन कहते हैं दूसरे शब्दों में जब किसी verb in subject और object एक ही वेक्ती ये वस्तू रहे तो object के रूप में प्रयोक्त शब्द को reflexive प्रोणाउन कहते हैं जैसे 1. In this way you will hurt yourself अर्थात इस प्रकार से तुम स्वयम को दुख पहुँचाओगे 2. He spoiled himself अर्थात उसने खुद को बर्बात कर लिया 3. We ruined ourselves 4. They fought among themselves 5. We लोग आपस में ही लडए 5. Hari solves his problems himself अर्थात Hari अपनी समस्याई स्वयम सुल्जाता है 6. We read ourselves at home अर्थात हम लोग घर पर स्वयम पढ़ते हैं इन वाक्यों में yourself, himself, ourselves, themselves शब्द reflexive pronoun के उधरन है स्वयम सब्दम के लिए 9. We are the रापको अर्थात